नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस एपिसोड में। और आज हम बात करेंगे राज्य की कार्यपालिका, राज्यपाल की शक्तियां और मंत्री परिषद का गठन। एक राज्य के अंदर राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है, राज्यपाल की शक्तियां क्या होती हैं, मंत्री परिषद का गठन कैसे किया जाता है, राज्य की कार्यपालिका के बारे में जानकारी देंगे। पिछले एपिसोड में हमने संघ की न्यायपालिका के अंतर्गत भारत के उच्चतम न्यायालय से संबंधित कुछ जरूरी और विशेष जानकारी शेयर की थी। आज के इस एपिसोड में हम राज्य की कार्यपालिका और राज्यपाल की शक्तियां और विधानसभा के गठन को लेकर आसान शब्दों में जानकारी देने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा संविधान बहुत ही लंबा चौड़ा है और हिंदी भाषा में भी बड़े ही टिपिकल शब्दों का प्रयोग किया गया है, जिसके कारण आमजन के लिए समझना कठिन होता है और उसी कठिनता को सरल करने का कार्य हम कर रहे हैं, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। बात करते हैं राज्य की कार्यपालिका की। जैसे कि पिछले एपिसोड में हमने जानकारी दी थी कि भारत का संविधान एक संसदीय संविधान है, जिसके अंतर्गत भारत को राज्यों का एक संघ घोषित किया गया है। संघ के पास अपनी अलग शक्तियां हैं और भारत के अलग-अलग प्रांतों या राज्यों के पास अपनी अलग शक्तियां हैं। पिछले एपिसोड में भी हमने बताया था कि संघ और राज्यों के बीच शक्तियों को लेकर कोई विवाद पैदा ना हो, इस संबंध में भारत के संविधान में स्पष्ट उपबंध या प्रोविजन किए गए हैं। और अगर इन शक्तियों को लेकर राज्यों और संघ के बीच कोई विवाद होता है तो उसका निपटारा संघ की न्यायपालिका यानी कि उच्चतम न्यायालय या SupremeCourt द्वारा किया जाता है। जैसी प्रक्रिया संघ की कार्यपालिका के संबंध में भारत के संविधान में उल्लेखित की गई है, ठीक उसी तरह की प्रक्रिया भारत के संविधान के अंतर्गत राज्यों के संबंध में राज्य की कार्यपालिका के लिए उल्लेखित की गई है। जिस प्रकार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, ठीक इसी प्रकार राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होती है। राज्यपाल कार्यपालिका शक्ति का प्रधान होता है, लेकिन राज्यपाल उस शक्ति का प्रयोग अपने राज्य के मंत्रिमंडल के परामर्श से ही करता है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है और उसकी नियुक्ति ना तो प्रत्यक्ष मतदान से की जाती है और ना ही विशेष रूप से राष्ट्रपति के लिए गठित निर्वाचक मंडल द्वारा जो अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का चुनाव करता है, बल्कि यह केंद्र सरकार द्वारा नामांकित व्यक्ति होता है। हालांकि राज्यपाल का पद केंद्रीय सरकार के अधीन नियुक्त पद नहीं है और आर्टिकल 319 का प्रतिषेध उस पर लागू नहीं होता। राज्य के लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को राज्यपाल के पद पर नियुक्त किया जा सकता है। राज्यपाल का पद एक स्वतंत्र संवैधानिक पद है और यह पद केंद्र सरकार के अधीन या उसके नियंत्रण में नहीं होता। कोई भी भारत का नागरिक जो 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो वो राज्यपाल बन सकता है। आर्टिकल एक सौ अट्ठावन के अनुसार राज्यपाल न तो संसद के किसी सदन और न ही राज्य के विधानमंडल का कोई सदस्य बन सकता है। यदि केंद्र और राज्य के किसी भी सदन का सदस्य है भी तो राज्यपाल के पद की शपथ लेने के पश्चात यह समझा जाएगा कि सदन में उसका स्थान खाली हो गया है। राज्यपाल लाभ के किसी पद पर नहीं रहता, बल्कि राज्यपाल शासकीय निवास के उपयोग का हकदार होता है। भारत के संविधान के आर्टिकल एक सौ छप्पन के अनुसार राज्यपाल का कार्यकाल पांच साल का होता है। राष्ट्रपति किसी भी समय राज्यपाल को उसके पद से हटा सकता है। इस मामले में राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्रिमंडल के परामर्श के अनुसार कार्य करता है। राज्यपाल की पदावधि, पद की अवधि राष्ट्रपति पर निर्भर करती है। राज्यपाल लिखित रूप से जब चाहे अपना त्यागपत्र दे सकता है, अपने पद से हट सकता है। भारत के संविधान में जिस तरह राष्ट्रपति को शक्तियां दी गई हैं, उसी प्रकार राज्यपाल को भी शक्तियां दी गई हैं। राष्ट्रपति की शक्तियों की तरह ही राज्यपाल की शक्तियों को भी कई भागों में बांटा गया है, जैसे कार्यपालिका शक्ति, वित्तीय शक्ति, विधायी शक्ति, न्यायिक शक्तियां। राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होती है, जिसका प्रयोग वो स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करता है। राज्य के समस्त कार्यपालिका कार्य राज्यपाल के नाम से होते हैं। सभी आज्ञा एवं लिखित राज्यपाल के नाम विधिवत और उसके द्वारा बनाए गए नियमों अनुसार किए जाएंगे। राज्यपाल की सिफारिश के बिना विधानसभा में कोई भी धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता। राज्यपाल की ही स्वीकृति पर अनुदान की मांग पेश की जा सकती है। विधानमंडल के सदस्य दोनों सदनों के समक्ष राज्यपाल द्वारा ही वार्षिक विवरण पेश करते हैं, जिसे हम बजट कहते हैं। राज्यपाल विधानमंडल के सदस्य और दोनों सदनों को निश्चित समय और स्थान पर अधिवेशन के लिए बुलाता है, लेकिन यहाँ यह ध्यान रखना होता है कि दोनों सेशन के बीच छह महीने से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। राज्यपाल दोनों सदनों का सत्रावसान या सेशन को समाप्त कर सकता है, विधानसभा को भंग कर सकता है। राज्यपाल की अनुमति के बिना कोई भी विधेयक कानून नहीं बन सकता और राज्यपाल कुछ विधेयकों को राष्ट्रपति की अनुमति के लिए अपने पास रख लेता है। राज्यपाल विधान परिषद के एक बटा छह सदस्यों को मनोनीत करता है, यानी कि छठवां भाग, जितने भी टोटल सदस्य होंगे उसका छठवां भाग राज्यपाल के हिस्से में होता है। और ऐसे लोगों को मनोनीत करते हैं जो साहित्य, विज्ञान, कला और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान और व्यवहार का अनुभव रखते हो। राज्यपाल की सबसे महत्वपूर्ण विधायी शक्ति उसकी अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। आर्टिकल 123 के अधीन राष्ट्रपति को जो अधिकार संसद क्षेत्र में प्राप्त हैं, आर्टिकल 213 के अधीन विधानमंडल के विषय में वही अधिकार राज्यपाल को भी प्राप्त है। जब कभी विधानमंडल सेशन में ना हो और कोई ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो जाए जिसका समाधान करना जरूरी हो और किसी प्रकार की कार्रवाई करनी आवश्यक हो जाए तो राज्यपाल जो उसे अपेक्षित प्रतीत हो वो अध्यादेश जारी कर सकता है। राज्यपाल उन मामलों में अध्यादेश जारी नहीं कर सकता जिन मामलों में राष्ट्रपति की सिफारिश की आवश्यकता पड़ती है। आर्टिकल इकसठ के अनुसार राज्यपाल को किसी अपराध के सिद्ध दोष व्यक्ति के दंड को क्षमा, विराम और परिहार करने या लघु करने की यानी छोटा करने की शक्ति प्राप्त है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति को संभावित न्याय भूलों को सुधारने के लिए न्याय भूलों को सुधारने के उद्देश्य से प्रदान किया गया है। न्यायपालिका में न्याय प्रशासन का कार्य एवं संपादन मनुष्य द्वारा ही किया जाता है, जिनमें भूल भी हो सकती है। प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार के बारे में उस राज्य के विधानमंडल को विधि बनाने की शक्ति प्राप्त है और भारत के राष्ट्रपति और राज्यपाल की शक्तियों में अंतर भी होता है। राष्ट्रपति को तकरीबन सभी मामलों में जिनमें मृत्यु का दंडादेश दिया गया हो उसको माफ करने की शक्ति प्राप्त है, लेकिन राज्यपाल को मृत्यु के आदेश के विरुद्ध क्षमादान की शक्ति प्राप्त नहीं है। राष्ट्रपति को सेना न्यायालय द्वारा दिए गए दंडादेश के मामले में समाधान की शक्ति प्राप्त है, लेकिन राज्यपाल को ऐसी कोई शक्ति प्राप्त नहीं है। राज्यपाल की मंत्री परिषद का गठन और कार्य केंद्र की मंत्री परिषद के समान नहीं होता है। केवल राज्यपाल की शक्तियां और राष्ट्रपति की शक्तियों में थोड़ा अंतर है। आर्टिकल एक ए उपबंधित करता है कि राज्यपाल को उसके कार्यों के प्रयोग करने में सहायता और मंत्रणा देने के लिए मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होता है। राज्यों में मंत्री परिषद और राज्यपाल के बीच वही संबंध होता है जो केंद्र में केंद्रीय मंत्रिमंडल और राष्ट्रपति के हैं, लेकिन राज्यपाल और राष्ट्रपति की शक्तियों में एक महत्वपूर्ण अंतर है और वो है संविधान में राष्ट्रपति को अपने विवेक से कुछ करने की शक्ति नहीं प्रदान की गई है, जबकि कुछ परिस्थितियों में राज्यपाल अपने सब विवेक से कुछ कार्य कर सकता है। आर्टिकल एक ये उपबंधित करता है कि जिन बातों में राज्यपाल द्वारा संविधान के उपबंधों के अनुसार या अपने विवेक से कार्य करने की अपेक्षा की जाती है, उसको छोड़कर राज्यपाल को अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने में सहायता और मंत्रणा देने के लिए मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। संविधान राज्यपाल के विवेकाधिकार की कहीं पर व्याख्या नहीं करता है। भारत के संविधान के आर्टिकल एक के अनुसार मंत्रीगण राज्यपाल के प्रसाद पर्यत या राज्यपाल की कृपया से अपने पदों पर बने रहते हैं, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि राज्यपाल जब चाहे स्वेच्छा से मंत्री परिषद को अपदस्थ कर दे या उनके पदों को खत्म कर दे। राज्यपाल के प्रसाद का अर्थ संसदीय प्रणाली वाली सरकार के संदर्भ में विधानमंडल के बहुमत के विश्वास से है। राज्यपाल को अपने प्रसाद का प्रयोग मंत्रिमंडल के परामर्श पर करना पड़ता है। आर्टिकल एक सौ चौवन ओब्लिक दो में यह स्पष्ट किया गया है कि जिसके अनुसार मंत्रिमंडल अपने कार्यों के लिए विधानमंडल के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। जब तक मंत्रिमंडल को सदन के बहुमत का विश्वास प्राप्त है, राज्यपाल मंत्रिमंडल को बर्खास्त नहीं कर सकता। भारत के संविधान के आर्टिकल 174 के अंतर्गत राज्यपाल विधानसभा को आहूत करता है या भंग करता है। सामान्य परिस्थितियों में राज्यपाल विधानसभा को तब भंग नहीं करता जब तक कि उसकी सामान्य अवधि पांच वर्ष समाप्त ना हो जाए। सदन भंग होने के बाद राज्यपाल अपने विवेक के अनुसार कार्य करने के लिए स्वतंत्र होता है।